हे दोस्तों, कैसे आप लोग? तो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक प्रोडक्ट की रिव्यू जो कि है Indus Valley से। और यहाँ पे आप इसकी पैकेजिंग देख सकते हो। इस तरीके से कुछ पैकेजिंग में मुझे हुआ था रिसीव। काफ़ी अच्छी इनकी पैकेजिंग होती है एंड इसमें मुझे रिसीव हुआ था क्योंकि ये बहुत बड़ा बॉक्स है, तो इस बॉक्स में मुझे दो प्रोडक्ट रिसीव हुआ था। जो इससे पहले की वीडियो में आपके साथ एक कढ़ाई शेयर की थी स्टेनलेस स्टील की, और अभी मैं आपके साथ दूसरा प्रोडक्ट शेयर करने वाली हूँ जो एक ही साथ मुझे रिसीव हुआ था। काफ़ी अच्छी इनकी पैकेजिंग होती है। Indus Valley के जो भी cookware होते हैं काफ़ी हेल्दी होते हैं। यहाँ पे आपको कास्ट आयरन के, आयरन के, स्टेनलेस स्टील के बहुत सारी चीज़ें जो मिल जाएगी, जिसमें अगर आप खाना बनाते हो तो काफ़ी आपके लिए हेल्दी रहेगा। चलिए मैं प्रोडक्ट को दिखाती हूँ। और ये मेड इन इंडिया होते हैं एंड इसमें किसी भी तरह का हार्मफुल कोटिंग नहीं होती है। जो प्रोडक्ट की मैं रिव्यू आपके साथ करने वाली हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो पैन, इसमें आप तड़का भी लगा सकते हो या फिर अगर आपको ऑमलेट या फिर कुछ भी कुक करना है, छोटी मोटी चीज़ें, तो आप इसमें कर सकते हो। ये जो है ना आयरन का है, काफ़ी अच्छा है ये। एंड इसमें मैं आपको एक रेसिपी बना के दिखाऊंगी।
एंड दोस्तों इस कूपन कोड को यूज़ करते हैं तो आपको ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, S A R I K A, तो इसको यूज़ करना।
दोस्तों जब मैं इस प्रोडक्ट को देखी ना, इतना ज़्यादा मैं खुश हो गई कि मैं बता नहीं सकती हूँ, इसलिए क्योंकि ये मेरे बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है किचन में। मैं बहुत ही कई बार ऐसा होता है कि मैं खुद के लिए या फिर स्पर्श के लिए थोड़ी सी चीज़ बनाती हूँ, तो फिर इस वाले पैन में ना बहुत अच्छे से मेरा कुक हो जाएगा। इवन मुझे अगर तड़का लगाना होगा, दाल में तड़का लगाना है या फिर कई बार सब्जी को फ्राई करना होता है, कढ़ी बनाते हैं उसको फ्राई करना होता है, तो इस वाले मैं पैन में फ्राई कर सकती हूँ बहुत ही आसानी से। तो ये मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने वाला है और इतना क्यूट सा ये है ना कि मैं क्या ही बताऊँ। एंड एक और बात मैं बोलूँ, अगर आप इसमें खाना कुक करते हो, कुछ भी कुक करते हो, तो आपके बहुत ही थोड़े से ऑयल में आपका कुक हो जाएगा। इसका लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। मैं क्या आज बनाने वाली हूँ वो मैं आपको दिखा देती हूँ।
एंड दोस्तों यहाँ पे इसकी पैकेजिंग देख सकते हो, बहुत अच्छे से पैकेजिंग में रिसीव हुआ था। इनके आप वेबसाइट पे जाओगे तो बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, फ्राई पैन, मल्टी पॉट मिल जाएगी, बिरयानी पॉट मिल जाएगा, सॉस पैन मिल जाएगा, कढ़ाई मिल जाएगा, आयरन की कढ़ाई, आयरन के cookware या फिर स्टील के cookware मिल जाएंगे। और ये काफ़ी हेल्दी खाना इसमें कुक होता है, साथ ही साथ इसमें किसी भी तरह का हार्मफुल कोटिंग नहीं होता है। तो चलिए इसमें कुछ कुक कर लेते हैं। सबसे पहले मैं इस पैन को अच्छी तरीके से वॉश कर लिया एंड वॉश करने के बाद सूखे कपड़े से एक बार पोंछ लूँगी और इसके बाद मैं गैस जलाऊंगी। एंड दोस्तों ये इनके जो cookware होते हैं वो 100% हेल्दी cookware होते हैं, इसमें किसी भी तरह का केमिकल कोटिंग नहीं होता है, 100% टॉक्सिन फ्री होते हैं। साथ ही साथ ये I O I S O certified होते हैं एंड लॉन्ग लास्टिंग इसमें कुक हो, कुकिंग होती है। यहाँ पे ना मैंने गैस जला के और इस पैन को मैंने रख लिया है, थोड़े टाइम में ही ये एकदम से हीट हो जाएगा एंड इवन कुकिंग होती है, इवन हीटिंग होती है। यहाँ पे प्याज और धनिया पत्ता मैंने कट करके रख लिया एक रेसिपी बनाने के लिए। चलिए दिखाती हूँ मैं क्या बनाने वाली हूँ। उसके बाद मैं एक बाउल में मैं डालूँगी प्याज और धनिया पत्ता, थोड़ी सी हरी मिर्च डालूंगी। उसके बाद मैं क्या करूँगी, इसमें ना मैं एग फ्राई बनाने वाली हूँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और मैं एग बहुत ज़्यादा नहीं खाती हूँ, बट मुझे ये रेसिपी और मुझे कुछ नहीं लगा कि मैं कुछ बना सकती हूँ, सो मैं इसको बना रही हूँ। एंड यहाँ पे मैंने दो एग मैं इसमें ऐड करूँगी, उसके साथ मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दूँगी, बाकी सारी चीज़ें तो मैंने ऐड कर ही दी हैं। उसके बाद मैं इसको अच्छी तरीके से करूँगी मिक्स। एंड उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पे पैन में ज़रा सा मस्टर्ड ऑयल डाला है। मस्टर्ड ऑयल का अच्छी तरीके से मैं कर मिला लूँगी। एंड उसके बाद मैं जो घोल बनाई हूँ ना एग और साथ में प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ता का, उसको जिसको मैंने मिक्स किया है उसको मैं इसमें डालूँगी। उससे पहले थोड़ा सा धनिया पत्ता और प्याज मैं इसमें डाल दे रही हूँ किससे टेस्ट अच्छा आएगा। एंड जो घोल में बनाई थी उसको मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बहुत ईजी रेसिपी है, आपको दो से तीन मिनट में आराम से बन के तैयार हो जाएगा। एंड यहाँ पर जो एक्स्ट्रा मैंने प्याज और धनिया पत्ता वगैरह रखा है ना, ये आधा से अधिक कुक हो जाएगा, मतलब ऊपर वाला जो एरिया है ना वो एकदम से हार्ड होना शुरू हो जाएगा, तब मैं इसको उस पर डालूंगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत अच्छे से साइड से अच्छे से लेयर बन रहा है और अच्छे से मैं पलट के भी दिखाऊंगी कितने अच्छे तरीके से कुक हुआ है। एंड ये हार्ड हो गया है तो इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा बचा हुआ है उसको मैं इस पर डाल दूंगी। आप ना काली मिर्च, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर वगैरह भी डाल सकते हो, बट मैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल बना रही हूँ, कोई भी मसाला, तेल मसाला ज़्यादा कुछ मैंने ऐड नहीं किया। उसके बाद मैं इसको इस पर डाल दे रही हूँ। एंड देखिए स्पून की हेल्प से जब मैंने चेक किया ना तो बहुत अच्छे से ये निकल रहा है। उसके बाद मैं इसको पलट दूंगी। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, बहुत टेस्टी लगता है और बहुत जल्दी क्विक बन जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो उसको मैंने पलट दिया है एंड बस एक मिनट के लिए इधर से पकाऊंगी क्योंकि अच्छी तरीके से ये कुक हो चुका है। बस मैं इसको प्लेट में निकाल लूँगी और आप इस तरीके से एक बहुत ही अच्छी सी रेसिपी इस पैन में बना सकते हो और खा सकते हो। इसको आप रोटी के साथ खा सकते हो, ऐसे भी खा सकते हो, नाश्ते में भी खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगता है। तो गाइज़ आप लोग लिंक चेकआउट कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस cookware का लिंक है। चलिए फिर ब्लॉग की तरफ चलते हैं।